So hey guys, how are you all? This is your host engineer Abhishek Singh and you are watching my mechanical support. Guys आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज मैं अपने बाइक hero passion pro का engine oil घर पे ही चेंज करने वाला हूं और हर एक वो जानकारी जो engine oil change करने समय आपको होनी चाहिए ये मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं उन लोगों का जो कि घर पे बाइक रिपेयर करने से डरते हैं। दोस्तों डरने वाली कोई भी बात नहीं है। इस वीडियो में मैं खास तौर पे उन लोगों को ध्यान दिया हूं जो पहली बार अपने engine oil change कर रहे हैं, इसलिए हर एक वो छोटी बड़ी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों ये हीरो जेन्युइन पार्ट से लिया गया नौ सौ एम एल का जो engine oil का बॉटल है, ये आप देख सकते हैं, ग्रेड वगैरह भी यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, प्राइस के लिए आप परेशान रहते हैं, तो चलिए मैं आपको प्राइस दिखा देता हूँ। दोस्तों इसकी प्रिंट जो है वो 900 सौ एम एल के लिए आप इसके प्रिंट पे ध्यान देंगे 325 की है, लेकिन 290 रुपये में मुझे ये बॉटल जो है वो मिला है। और अगर आप पहली बार engine oil change करने जा रहे हैं दोस्तों तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि हर एक वो छोटी बड़ी जानकारी जहां पे आप फंस सकते हैं उसका ध्यान रखते हुए इस वीडियो को बनाया जा रहा है और कोई भी स्टेप जो है वो मैं स्किप नहीं करने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों engine oil को चेंज करने के लिए हमें एक बोल्ट खोलना होता है नीचे से, मैं आपको दिखा रहा हूं, आपको बोल्ट दिखा रहा हूं मैं, ये देखिए वहां पे एक बोल्ट है, आप देख सकते हैं उसके आगे गार्ड लगा हुआ है, ये बोल्ट है इंजन के नीचे में है। तो उसको खोलने के लिए दोस्तों आपको जो है वो सत्रह नंबर का सॉकेट लगेगा और सत्रह नंबर को सॉकेट लगाने के लिए इस गार्ड को खोलना ज़रूरी है। दोस्तों गार्ड को खोलने के लिए हमारे पास 10 नंबर का रिंच होना आवश्यक है। दोस्तों 10 नंबर के रिंच की मदद से आप इसको आसानी से खोल सकते हैं। आप देख सकते हैं कि लूज होने के बाद में आप इसे हाथ से भी निकाल सकते हैं। हमारा एक बोल्ट खुल चुका है। चलिए अब दाहिने तरफ चलते हैं और इधर से भी एक बोल्ट है दोस्तों, उसको भी खोल लेते हैं। और इसके बाद हमारा जो गार्ड है वो नीचे की तरफ झुक जाएगा, जिससे हमें जो है वो सॉकेट लगाना आसान पड़ेगा। दोस्तों इसको कुछ इस तरह से हमने वीडियो को कभी-कभी फास्ट कर दिया है ताकि हमें कोई भी स्टेप कट ना करना पड़े। दोस्तों स्टेप कट करने से दिक्कत ये होती है कि हमारे दर्शकों को सही जानकारी नहीं मिल पाती है, तो इसलिए हमने पूरा का पूरा चीज़ जो है वो दिखाने का कोशिश किया है ताकि जो पहली बार engine oil change करेंगे उनको भी कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों अब ये गार्ड नीचे हो गया है तो अब हमें सॉकेट लगाने में सहूलियत होगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले वो बोल्ट दिखाता हूं जिसे हमें आखिरकार खोलना है। आपको बाइक के राइट साइड में आ जाना है और राइट साइड में हीरो की जो बैजिंग है उसके नीचे अगर देखेंगे तो आपको इस तरह से इंजन के नीचे जो ऑयल सम्प है दोस्तों उसमें लगा हुआ ये बोल्ट आपको इस तरह से ये दिख जाएगा। आप देखेंगे बोल्ट के आगे बोल्ट गार्ड भी लगा हुआ है और ये सत्रह नंबर का है। तो हमें इसको खोलने के लिए सत्रह नंबर का सॉकेट भी चाहिए और एक टी हैंडल चाहिए। बहुत ही आसानी से दोस्तों मात्र आठ से दस मिनट खर्च करके आप जो है वो ऑयल चेंज अपने घर पे ही कर सकते हैं किसी भी बाइक का। और लगभग सभी का प्रोसेस दोस्तों सेम ही होता है। क्योंकि ये बोल्ट नीचे से लगाया हुआ है दोस्तों, इसलिए आपको दाहिने से बाएँ की तरफ दोस्तों कुछ इस तरह से इसे घुमाना है क्लॉकवाइज, ताकि ये बोल्ट खुल जाए। और ध्यान देंगे कि कोई बकेट या फिर कोई डब्बा रख ले ताकि हमारा जब engine oil ड्रेन होगा दोस्तों तो वो ज़मीन पे ना गिर करके इस डब्बे में गिरे और उसका इस्तेमाल आप फिर से जो है वो किसी के साइकिल में या फिर ऐसे मूव करने वाले बाइक के पार्ट्स जहाँ पे ग्रीस नहीं लगा सकते वहाँ पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दोस्तों ये बोल्ट है और इस बोल्ट की भी जानकारी मैं आपको कुछ आगे दूंगा।
दोस्तों।
ध्यान देंगे कि हमारा जो engine oil है वो पूरा का पूरा ड्रेन हो जाए ताकि हम नया जब फ्रेश engine oil इसमें डालें तो दोनों मिक्स ना हो और ये लंबे समय तक हमारे बाइक के इंजन को सुरक्षित रख पाए। दोस्तों कुछ देर engine oil गिरने के बाद में आप देखेंगे कि ये गिरना दोस्तों बंद हो जाएगा, लेकिन अभी भी engine oil पूरी तरीके से हमारे इंजन से ड्रेन नहीं हुआ रहेगा। देख सकते हैं बंद हो गया है लेकिन अभी भी engine oil है। उसके लिए आप एक काम कर सकते हैं कि बाइक को इस तरह से हिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। आप बाइक को आगे पीछे दाएं बाएं हिलाएं दोस्तों, ताकि जो भी आपका engine oil हो वो एक जगह इकट्ठा हो जाए। जब ये इकट्ठा हो जाए दोस्तों तो आपको क्या करना है कि दाहिने तरफ दोस्तों इस तरह से झुकाना है। आप देख सकते हैं फिर से engine oil गिरना स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों हर एक वो बूंद जो कि गिरने वाला है दोस्तों उसको पहले गिरने दे, उसके बाद ही फ्रेश और नया engine oil हम इसमें रिफिल करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों अब ये engine oil लगभग लगभग गिर चुका है। तो अब हमारा ये प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाता है। अब दोस्तों engine oil तो आप देख सकते हैं कितना काला हो गया है, मतलब कि ये जला हुआ engine oil बोल सकते हैं। अब दोस्तों ये बोल्ट है जिसको हमने सम्प से खोला था, अब इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे, चूँकि चूँकि इसमें जो भी इम्प्योरिटी रहती है दोस्तों अगर साफ़ नहीं करेंगे, बालू वगैरह रहेगा तो जब इसको वापस से फिक्स करेंगे तो हमारे थ्रेड को ये ख़राब कर सकता है। साफ़ करने के बाद में दोस्तों इसे दाहिने से बाएं की तरफ इस तरह से दोस्तों अब घुमाना स्टार्ट करेंगे। आप देख सकते हैं ये एंटी क्लॉकवाइज अगर आप घुमाते हैं तो आपका काम बन जाएगा। कुछ इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं, क्योंकि ये नीचे का बोल्ट है, आपको ऊपर का बोल्ट खोलने में दोस्तों लगता है आसान है, लेकिन नीचे का बोल्ट ठीक उल्टा खुलता है, इसलिए बहुत से लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। इसलिए आपको इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है टाइट करने के लिए। तो कुछ इस तरह से हमने जो है वो इसे टाइट कर लिया है। अब चलिए दोस्तों सुनिश्चित करते हैं कि ये टाइट हुआ है कि नहीं। उसके लिए दोस्तों आप इस तरह के एक ट्रिक का उपयोग कर सकते हैं। ये जो हमारा रिंग रिंच है दोस्तों, इसके मदद से भी इसको अच्छे तरीके से इस तरह से टाइट कर सकते हैं। जब ये टाइट हो गया दोस्तों, उसके बाद दाहिने साइड में ही अगर देखेंगे तो ऊपर में ये engine oil मेजरिंग गेज लगा हुआ रहता है, तो इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और इसके बाद में हम दोस्तों रीफिलिंग स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरह से हमने जो engine oil लाया था ये 900 सौ एम एल का है और हमारे बाइक की engine oil की कैपेसिटी भी 900 सौ एम एल की है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों हीरो का engine oil मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि हीरो का बाइक है और ये थोड़ा सा सस्ता पड़ता है। जैसे ही engine oil के कुछ बूंद आप डालेंगे, आपको चेक कर लेना है कि बोल्ट कहीं जो नीचे से हमने फिट किया था वो लीक तो नहीं कर रहा है। अगर लीक करे दोस्तों तो रिफिलिंग वहीं पे रोक दें और फिर से बोल्ट को टाइट करने के बाद में engine oil डालें, इससे आपका engine oil बर्बाद नहीं होगा। दोस्तों इसके भी थ्रेड को अच्छे तरीके से साफ़ कर लें और बालू वगैरह रहता है तो आपके थ्रेड को मार सकता है, इसलिए आप थ्रेड जब सुनिश्चित हो जाए, साफ़ हो गया, तब इसको उसी की जगह पर फिक्स कर दें और एक बार आप चेक करें कि ये जो मार्किंग किया हुआ है आपका engine oil सही मार्क तक आ रहा है या फिर नहीं। एक बार दोस्तों आप सुनिश्चित कर लेते हैं, तब इसे दोस्तों प्लास की मदद से इस तरह से फिक्स कर सकते हैं।
अब दोस्तों हमें।
अगला काम करना है कि हमें बाइक को स्टार्ट करके आइडल मोड में कुछ देर तक चलने देना है। इससे engine oil पूरे इंजन पार्ट्स में फैल जाएगा और ये जिस तरह से दोस्तों हमारा पूरा engine oil जो हमने ड्रेन किया था उसका जगह ये ले लेगा। अब दोस्तों हमें इस गार्ड को फिट करना है। इस गार्ड को फिट करना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप तो आप समझ ही गए होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा दीजिएगा, तो इसी तरीके के जो डिटेल में आपको बाइक रिपेयरिंग के वीडियो दिए जाते हैं वो रेगुलर बेसिस पे मिलता रहेगा, जिससे आपकी पैसे की बचत होगी दोस्तों। चूँकि ये जो छोटे-मोटे रिपेयरिंग वर्क है ये आप घर पे ही आसानी से कर सकते हैं और बहुत से लोग इसको रिस्की मानते हैं, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि इस तरह के जो छोटे-मोटे काम होते हैं वो रिस्की होते हैं। बहुत आसानी से आप घर पे ही उसी तरीके से जिस तरीके से बताया जा रहा आप कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें engine oil change करने के लिए सिर्फ और सिर्फ 2-3 टूल की ही ज़रूरत पड़ी दोस्तों। एक 10 नंबर का ये ओपन रिंच चाहिए, एक आपको 17 नंबर का सॉकेट चाहिए और कुछ इस तरह से दोस्तों ऊपर से नहीं बन रहा था हम, इसलिए हमने जो है वो नीचे से इसे टाइट करने का फैसला किया। देख सकते हैं अपने जगह पे आ चुका है। और दोस्तों बहुत ज़्यादा टूल की आवश्यकता नहीं होती है। आप देख सकते हैं 2 से 3 टूल की मदद से आप किस तरह से आसानी से engine oil आप चेंज कर सकते हैं। और इसको फिट करने के बाद में हमारा काम दोस्तों होता है कंप्लीट। तो आप इजाज़त दीजिए, उम्मीद करता हूँ आप घर पे ही अपने बाइक की engine oil change कर पाएंगे। धन्यवाद।